Hello friends, good afternoon, welcome to my YouTube channel basic knowledge by sanjeev sir. आज के इस वीडियो में हम भारत की प्रमुख नदियों का उद्गम स्थान और उनका संगम कहाँ है उसके बारे में जानते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना वीडियो। सिंधु नदी, सिंधु नदी का उद्गम स्थान कहाँ है? तो मानसरोवर झील के पास से निकलती है और कहाँ पे गिरती है? तो अरब सागर में गिरती है। कहाँ गिरती है? तो अरब सागर में गिरती है। झेलम नदी का उद्गम स्थान कहाँ है? झेलम नदी, झेलम नदी कश्मीर में जो है बेरीनाग स्थान से निकलती है और ये चिनाब नदी में मिल जाती है, चिनाब नदी में ये मिल जाती है। उसके बाद तीसरी नदी है वो रावी नदी। रावी नदी कांगड़ा जिले हिमाचल प्रदेश रोहतांग दर्रे से निकलती है और ये भी क्या है, चिनाब नदी में मिल जाती है। इस प्रकार चिनाब नदी देखते हैं, चिनाब नदी कहाँ से निकलती है? तो चिनाब नदी लाहौल का बड़ा लाचा दर्रा वहाँ से निकलती है और कहाँ पे? तो सिंधु नदी में जा कर के मिल जाती, सिंधु नदी में जा कर के मिल जाती है। अब देखते हैं अगली नदी है जिसका नाम है ब्यास नदी। ब्यास नदी का उद्गम स्थान कहाँ है? तो हिमाचल प्रदेश में रोहतांग दर्रे के समीप से, कहाँ से? रोहतांग दर्रे के समीप से निकलती है और ये कहाँ पे हरिके कपूरथला में जा कर के इसका संगम होता है, यहाँ पे आकर के मिलती है। अब देखते हैं सतलज नदी। सतलज नदी का उद्गम स्थान तिब्बत के मानसरोवर लेक से है और ये ब्यास नदी में जा कर के मिलती है, ब्यास नदी में जा कर के मिलती है। तिब्बत, अ, सतलज नदी जो है तिब-, कहाँ से? तिब्बत के मानसरोवर से लेकर के कहाँ? ब्यास नदी में जा कर के मिलती है। गंगा नदी का उद्गम स्थान कहाँ? तो गंगा नदी का उद्गम स्थान गंगोत्री से है और ये जाकर के बंगाल की खाड़ी में मिलती है, बंगाल की खाड़ी में जाकर के मिलती है। नेक्स्ट नदी है यमुना नदी। यमुना नदी का उद्गम स्थान यमुनोत्री है, प्रयागराज इलाहाबाद में, और कहाँ, कहाँ पे मिलती है? तो ये इलाहाबाद में जाकर के मिल जाती है, इलाहाबाद में जाकर के गंगा नदी से मिल जाती है, इलाहाबाद में जाकर के गंगा नदी से मिल जाती है। चंबल नदी देखते हैं, चंबल नदी का उद्गम स्थान कहाँ? तो चंबल नदी का उद्गम स्थान जो है सिंहार चौरी चोटी है, पाओ इटावा में सिंहार चौरी चोटी है, वहाँ से निकलती है और यमुना नदी में जाकर के मिल जाती है। यानी चंबल जो है यमुना नदी की सहायक नदी है, यमुना चंबल नदी यमुना नदी की क्या है? सहायक नदी है। रामगंगा नदी देखते हैं, रामगंगा गंगा नदी का उद्गम स्थान कहाँ है? तो नैनीताल के समीप मुख्य हिमालय से निकल करके ये कहाँ पे? कन्नौज के पास गंगा में मिल जाती, गंगा में मिल जाती है। शारदा नदी या काली नदी, इसका उद्गम स्थान कहाँ पे है? तो कुमाऊं हिमालय का मिलाम जो स्थान है वहाँ से निकलती है और ये क्या घाघरा नदी में जाकर के मिल जाती है, घाघरा नदी में जाकर के मिल जाती है। अब देखते हैं घाघरा या करनाली या कौरियाली नदी, इसका उद्गम स्थान कहाँ? तो इसका उद्गम स्थान नेपाल में तकलाकोट स्थान, वहाँ से निकल करके ये क्या है, सारण तथा बलिया ज़िले में से गंगा नदी में मिल जाती है। घाघरा नदी बलिया नदी में गंगा नदी मिल जाती है। ये नदी कहाँ पे, तो इस नदी में मिल जाती है। अब देखते हैं ब्रह्मपुत्र नदी। अब देखते हैं ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम स्थान कहाँ है। तो ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम स्थान कहाँ है? तो ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम स्थान मानसरोवर झील से 80 किलोमीटर में साम्पू एक स्थान है, वहाँ से चेंगयुंग से निकलती है और ये बंगाल की खाड़ी में जाकर के गिरती है, बंगाल की खाड़ी में गिरती है। नर्मदा नदी, नर्मदा नदी का उद्गम स्थान क्या? विंध्याचल की पर्वत श्रेणियों में अमरकंटक नामक स्थान से निकलती है और ये खंभात की खाड़ी में जाकर के गिर जाती है, खंभात की खाड़ी में जाकर के मिलती है। ताप्ती नदी, ताप्ती नदी का उद्गम स्थान कहाँ? तो बैतूल जिले के मुल्ताई में यहाँ से निकलती है और ये सूरत के निकट खंभात की खाड़ी में मिलती है। कहाँ पे मिलती है? तो खंभात की खाड़ी। महानदी का उद्गम स्थान कहाँ? तो सिहवा के समीप, छत्तीसगढ़ में रायपुर के समीप सिहवा के समीप जो है ये मिलती है और ये जाकर बंगाल की खाड़ी में कटक के समीप क्या है, मिल जाती है ये बंगाल की खाड़ी में। क्षिप्रा नदी का उद्गम स्थान इंदौर जिले के काकरी बरड़ी नामक है और इसके चंबल नदी में जाकर के मिल जाती है, चंबल नदी में जाकर के ये मिल जाती है।